सितारों के आगे जहां और भी है, अभी ज़िंदगी के इम्तिहान और भी है। अगर रास्ते में पत्थर हटाते जाओगे ना तो मंजिल को कभी पहुंच नहीं पाओगे। Welcome to all of you. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। I welcome all of you in Jammu Kashmir Civil Service. Today we are going to start the new MCQ series for your upcoming examinations, especially जो जम्मू कश्मीर सर्विस सिलेक्शन बोर्ड में के एग्जाम में पूछे जा रहे हैं क्वेश्चंस है, उन पे हम आज डिस्कस करेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन जो है, गुलाब सिंह को राजा ऑफ जम्मू इनमें से कौन सी ट्रीटी में बनाया गया है? हमारे पास ऑप्शंस है, तो आप ऑप्शंस देखें, बाद में आप ऑप्शंस देखने के बाद आप इनको मार्क कीजिए कि राइट आंसर कौन सा है। जो ट्रीटी है, treaty is sixteen March 1846। Sixteen March 1846 में जो ट्रीटी हुई है वो है राइट ऑप्शन आपका बनने वाला है treaty of Amritsar. Treaty of Amritsar is the right option. तो ट्रीटी ऑफ अमृतसर के बारे में कुछ पॉइंट्स यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हमें डेट पे फोकस करना है। हमारा जो डेट है that is March 16 1846, और इस ट्रीटी के जो है साइन किया गया है महाराजा गुलाब सिंह और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच, इन दोनों के बीच ये साइन किया गया है। और specially it's at that time the governor general of Bengal थे, उस टाइम के गवर्नर जनरल बंगाल थे Lord Hardinge, sir Henry Hardinge जो है वो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल थे उस टाइम। और ये इसमें क्या हुआ, महाराजा हरि सिंह को कश्मीर 75 लैक्स में भेजा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये इंपॉर्टेंट एमसीक्यू रहने वाली है, एमसीक्यू सीरीज रहने वाली है आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए, ये इंपॉर्टेंट एमसीक्यू सीरीज रहने वाली है। इसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है that is which of the following forts, इनमें से जो इनमें से कौन से फोर्ट को कोहिमारान फोर्ट कहा जाता है? ऑप्शंस आपके सामने है, स्क्रीन पे ऑप्शंस है। तो इसमें से जो राइट ऑप्शन बनने वाला है that is Hari Parbat fort, यानी कि कोहिमारान फोर्ट जो है इसको हरि पर्वत फोर्ट भी कहा जाता है। That is, अगर हम इसके बारे में थोड़ा सा जानकारी हासिल करें, हरि पर्वत फोर्ट जो है इसको कोहिमारान फोर्ट भी कहा जाता है। और ये कहां पे लाई करता है? ये लाई करता है वेस्ट ऑफ डल लेक, जो श्रीनगर में वाक़ है।
मुगल स्ट्रक्चर, हाँ यहाँ पे एक मुगल स्ट्रक्चर जो है कोहे माना, इसको गवर्नर, उस टाइम के गवर्नर जो कंटेम्प्रेरी गवर्नर थे जिनका नाम है अता मोहम्मद खान, एटीन्थ सेंचुरी के, उन्होंने एटीन्थ सेंचुरी में इसको कंस्ट्रक्ट किया था। Next question, dash fort on the left bank of river Tawi, इनमें से जो नीचे फोर्ट दिए गए हैं इनमें से आपको बताना है कि रिवर तवी पे जो ये फोर्ट है कौन सा फोर्ट है जो कंस्ट्रक्ट किया गया था राजा बहुलोचन के जरिए, जिसको राजा बहुलोचन ने कंस्ट्रक्ट किया है आज से 3000 साल पहले। तो आपको बताना है कि कौन सा फोर्ट था ये। तो ये हमारा इसका राइट ऑप्शन जो है that is हमारा राइट ऑप्शन जो है वो बहु फोर्ट इसमें होने वाला है। हाँ, बहु फोर्ट जो है that is the right, uh, right option, Bahu fort, sorry हाँ इसमें राइट ऑप्शन जो है that is Bahu fort. Bahu fort के बारे में कुछ यहाँ पे, अ, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जानेंगे। बहु फोर्ट जो है ये ओरिजिनली इसको बिल्ड किया गया है बहु लोचन के जरिए बिफोर 3000 इयर्स एगो, आज से 3000 साल पहले जो है राजा बहुलोचन ने इसको कंस्ट्रक्ट किया है। बाद में नाइनटीन्थ सेंचुरी में, नाइनटीन्थ सेंचुरी में डोगरा रूलर्स ने इसको रिपेयर किया है और इस फोर्ट को डेडिकेट किया गया है हिंदू गॉडेस काली, काली जो है हिंदू गॉडेस काली, जिसको काली माता के नाम से जाना जाता है, काली माता को ये डेडिकेट किया गया। Next question, in six, in nineteen sixty five, 1965 में, 1965 से बाद में जम्मू कश्मीर में गवर्नर हुआ करता है, लेकिन इस गवर्नर से पहले, इससे पहले यहां पे गवर्नर के पोस्ट पे कौन सी पर्सनालिटीज हुआ करती थी? और आपका आपके सामने जो ऑप्शंस है स्क्रीन पे, इसमें से जो राइट ऑप्शन है that is सदर रियासत, यानी कि गवर्नर से पहले यहाँ पे सदर रियासत हुआ करता था 1965 से पहले। और अगर हम देखेंगे कॉन्स्टिट्यूएंट, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने इसको डिजाइन किया है, रिजॉल्व किया है, the head of the state जो है वो सदर रियासत हुआ करेगा। यहां पे सदर रियासत हुआ करता था, अब उसको रीइलेक्ट किया गया है लेजिस्लेटिव असेंबली के जरिए। और कितने टाइम तक वो रहेगा? वो 5 साल तक रहेगा। और किसने ये डिसाइड किया है? जम्मू कश्मीर लेजिस्लेटिव असेंबली इसको डिसाइड करता है। लेकिन इसको रिकॉग्नाइज कौन करता है? इसको रिकॉग्नाइज करता है president of India. President of India जो है वो इसको रिकॉग्नाइज करता है। अब हम मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। होप आपको ये सही लगा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो है That is Uri dam. आप में से आपको बताना है कि जो ये रिवर्स दिए गए हैं इनमें से कौन से रिवर पर उरी डैम जो है that is located. Uri dam ये इंपॉर्टेंट यहां पे बन जाता है। उरी डैम बहुत सारे क्वेश्चन एग्जाम्स में पूछा गया है। स्टॉक असिस्टेंट जो जम्मू कश्मीर सर्विस सिलेक्शन बोर्ड का जो स्टॉक असिस्टेंट रिसेंटली हेल्ड किया गया था, एग्जामिनेशन हुआ था, उसमें ये पूछा गया था उरी डैम जो है वो कौन से रिवर पे लोकेटेड है। That's your right answer is your Jhelum river. Jhelum river पे लोकेटेड है। झेलम रिवर के बारे में ये कहा जाता है कि ओरिजिनली इसको, इसको विटिस्टा बोलते थे, विटिस्टा इसको बोलते थे ओरिजिनली, ठीक है। इसको बाद में इसे और जो, अ, एंशिएंट ग्रीक्स, एंशिएंट ग्रीक्स इसको हाइदपस के नाम से पुकारते थे, झेलम को हाइदस्पस के नाम से पुकारते थे। Keep this things in mind, ठीक है। और हाइदपस, हाँ, इस पे एक बैटल भी हुआ है, ये इंपॉर्टेंट थोड़ा, अ, इंपॉर्टेंट पॉइंट ऑफ व्यू जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट बन जाता है कि एलेक्स, हाँ, किन के बीच बैटल ऑफ हाइदपस होता है? Alexander third of Macedonia, Alexander third of Macedon और किंग पोरस, जो इंडियन किंग पोरस है, उनके बीच हुआ है। कब हुआ है? 326 बिफोर कॉमन एरा में हुआ है। Next question, who was the ruler of Jammu and Kashmir? जिन्होंने, आपको बताना है इनमें से कौन सा रूलर था जम्मू कश्मीर का जिन्होंने इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन किया है, जिन्होंने इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन किया है, हमें बताना है इनमें से कौन से रूलर थे। हमारा जो राइट ऑप्शन है Maharaja Gulab Singh, Maharaja Gulab Singh is the right option. तो यहां पे हम देखेंगे Maharaja, sorry, Maharaja Hari Singh, Maharaja Hari Singh is the right option. One minute, Maharaja Hari Singh is the right option. Who was, इसमें इसके बारे में ज्यादा जानने की जरूरत नहीं है, कितना ही पूछा जाता है, अ, कि जो इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन है वो किसने साइन किया है, that is Maharaja Hari Singh. Next उसके बाद जो है who was the builder of Martand Sun Temple. आपको बताना है मार्टिन सन टेम्पल जो है, और उससे ये भी, उससे इनमें से जो रूलर थे जिन्होंने मार्टिन सन टेम्पल को बनाया है और उसे कहा जाता है builder of canals, irrigation canal system in Kashmir. उन्होंने कैनाल सिस्टम जो इरिगेशन कैनाल सिस्टम जो है उन्होंने बिल्डअप किया है कश्मीर में। और इसका राइट ऑप्शन जो है that is Lalit Aditya Mukhopadhyay. Lalit Aditya Mukhopadhyay जो है वो इसमें राइट ऑप्शन बनने वाला है। तो इसको ये भी कहा जाता है कि कैनाल सिस्टम इसने डेवलप किया है इंडिया में, कश्मीर में, sorry. Explanation, Martand Sun Temple is also known as Pandav Lydian.
is a Hindu dedicate temple dedicated to Surya god. देखिए यहाँ पे हम जानने की कोशिश करेंगे कि मार्टिन सन टेंपल जो है पांडव लडियन इसको कहते हैं, इसको पांडव लडियन भी कहा जाता है और ये डेडिकेट किया गया है सूर्या गॉड को। सूर्या गॉड को ये डेडिकेट किया गया है जो चीफ सूर्या डाइटी है, solar deity of in Hinduism, Hinduism में, ठीक है। और ये कब? ड्यूरिंग द एट्थ सेंचुरी इसका कंस्ट्रक्शन हुआ था। इसको बिल्ड किया गया था ललितादित्य मुक्तापदिया ने, जो रूलर ऑफ, जो थर्ड रूलर है कारकोटा डायनास्टी के, जो थर्ड रूलर थे। तो और ये कहाँ पे लोकेटेड है? ये अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है। ये भी एक इंपॉर्टेंट टर्म यहाँ पे बन जाता है कि ये कहाँ पे वाक़ है। अक्सर पूछा जाता है कि जो मार्टिन सन टेम्पल है, Martand Sun temple is located in which of the following districts. अगर आपके वहाँ के, वहाँ पे जो जितने भी ऑप्शंस है आपको वहाँ पे चूज करना है कि ये अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट में लाई करता है। Next question, who among the following adopted compulsory primary education regulation in Jammu and Kashmir? Primary education जो है किसने कंपलसरी बनाया है जम्मू कश्मीर में? तो इसमें ऑप्शन है Maharaja Hari Singh. Maharaja Hari Singh is the right option here. Maharaja Hari Singh, Maharaja Hari Singh ने प्राइमरी एजुकेशन को कंपलसरी बनाया है। हरि सिंह जो है सन ऑफ राजा अमर सिंह है, ये राजा अमर सिंह के सन बेटे थे और he was made the primary education compulsory. और उन्होंने अपने एरा में प्राइमरी एजुकेशन को कंपलसरी बनाया था। इतना ही नहीं, प्राइमरी एजुकेशन को कंपलसरी बनाया था बल्कि बहुत सारे, बहुत सारे स्कूल्स को लोन्स प्रोवाइड किए थे। लो, उसके साथ साथ बच्चों को, जो स्टूडेंट्स को स्कॉलरशिप प्रोवाइड किया था। और उसके साथ ही उन्होंने बहुत सारे डिस्पेंसरीज यहाँ ओपन किए, यहाँ पे हॉस्पिटल्स ओपन किए यहाँ पे, और वाटर सप्लाई स्कीम जो है उनको इम्प्रूव कराया और इलेक्ट्रिसिटी के निज़ाम को भी सिस्टमेटिक यानी कि बेहतर बनाने में इनका अच्छा रोल था। विच अमंग द फॉलोइंग, अच्छा और एक जनरल जोरावर फोर्ट, जनरल जोरावर सिंह ने कौन सा फोर्ट बनाया है? फेमस डोगरा जनरल, जो कि फेमस डोगरा जनरल थे, मिलिट्री जनरल थे, और उनमें उसने एक फोर्ट बनाया है। इसमें हमें बताना है कि कौन सा फोर्ट रहा है। तो इसमें ऑप्शन है, right option is Zorawar fort. ये जोरावर फोर्ट जो है ये किसने बनाया है, कंस्ट्रक्ट किया है? जय जनरल जोरावर सिंह ने इसको कंस्ट्रक्ट किया है। General Zorawar Singh was the military general, ये मिलिट्री जनरल थे डोगरा सिंह, डोगरा रूलर गुलाब सिंह के। गुलाब सिंह जो है, गुलाब सिंह के ये मिलिट्री जनरल थे और उन्होंने सर्व किया है किश्तवाड़ में, किश्तवाड़ में भी उन्होंने सर्व किया है।
वन मिनट, उन्होंने सर्व किया है किश्तवाड़ में, वो थे एज वजीर वजारत, वजीर वजारत ये मिनिस्टर थे, मिनिस्टर, ये उस टाइम मिनिस्टर थे। और उन्होंने क्या किया, उन्होंने एक्सटेंड किया टेरिटरी को, टेरिटरीज को एक्सपेंड किया अप टू कोर, और लद्दाख को भी कनकेयर किया, बल्तिस्तान एरिया को भी कनकेयर उन्होंने किया। तो इसके बाद जो है next question, which one of the following district of Jammu and Kashmir, जिसे हम कहते हैं birth place of Basohli art paintings, Basohli art paintings का बर्थ प्लेस किस डिस्ट्रिक्ट को माना जाता है? चाहे रियासी डिस्ट्रिक्ट हो, कठुआ या जो रामबन हो या सांबा, इनमें से कौन सा डिस्ट्रिक्ट हमें ऑप्ट करना है? That is Kathua district. Kathua district को माना जाता है बसोली पेंटिंग्स का birth place, birth place of Basohli paintings. ये पूछा जाता है अक्सर एग्जाम्स में आपके पूछा जाता है कि birth place of Basohli paintings, तो उसमें राइट ऑप्शन जो है that is Kathua. Who was the first Chinese person? अब हमें बताना है कि जिन्होंने कश्मीर विजिट किया कहां से, on his way to India, India से उन्होंने कश्मीर विजिट किया है, ठीक है। तो इसमें जो राइट ऑप्शन बनना है वो है Hiuen Tsang. Hiuen Tsang is the right option here. Next question, Hiuen Tsang, yes, Hiuen Tsang जो है Chinese Buddhist monk scholar, traveller और उसके साथ साथ जो है ट्रांसलेटर भी है। उन्होंने इंडिया में विजिट किया, इंडिया भी विजिटेड इंडिया, और कब? एट that time, उस टाइम जो हर्षा वर्धना जो है, he was the ruler of India during the Harshavardhana period of Vardhana dynasty. जो वर्धना डायनास्टी के किंग थे, जो रूलर थे, उनके टाइम में उन्होंने इंडिया में विजिट किया। Which of the following is the next question, which of the following is the seven terrace garden located at the top of Zabarwan mountainous range? जो जबरवन माउंटेनियस रेंज में फॉल करता है उसका हमें बताना है कि कौन सा, आ, कौन सा माउंटेनियस रेंज में ये फॉल, फॉल करता है, ठीक है। तो ये है हमारा परी महल। परी महल जो है वो जबरवन माउंटेनियस में फॉल करता है। परी महल जो है उसको मुगल प्रिंस दारा शिकोह ने कंस्ट्रक्ट किया है मिड सेवनटीन्थ सेंचुरी में। मिड सेवनटीन्थ सेंचुरी में इसको कंस्ट्रक्ट किया है दारुल शिकोह, दारा प्रिंस दारा शिकोह ने इनको कंस्ट्रक्ट किया है। और ये सर्व कर रही है एज ए अबोर्ड, और एक तो ये as abode for him serve कर रहा था, यानी कि ये इसके लिए अब एक होम था, घर था उसका, और उसके साथ साथ it served as a library, ठीक है। तो यहाँ पे लाइब्रेरी भी ये एज सर्व कर रहा था।
नेक्स्ट क्वेश्चन आप बताना है हमें, जो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है फाउंडर ऑफ जम्मू, जो जम्मू है, जम्मू का फाउंडर कौन था? यहां पे हमारे पास ऑप्शन है महाराजा जम्बू लोचन। महाराजा जम्बू लोचन जो है वो फाउंडर माना जाता है जम्मू का। एक्स हिस्टो, जो हिस्टोरियंस है उनका ये मानना है कि महाराजा जो राजा जम्बू लोचन जो है वो फाउंडर है, फाउंडर है सिटी जम्मू का, वो जम्मू का फाउंडर है, फाउंडर ऑफ, वो फाउंडर ऑफ जम्मू है। और ये किसमें मेंशन है? ये मेंशन है महाभारता में। ये महाभारता में मेंशन है कि जो फर्स्ट, जो बिली, मान, माना जाता है कि हिस्टोरियंस ने मेंशन किया है महाभारता में कि जो, अ, जम्बू लोचन है, he is the founder of Jammu. Next question, आ, यहां पे कुछ पर्सनालिटीज दी गई है, यहां पे कुछ पर्सनालिटीज दी गई है, हमें, हमें बताना है कि इन पर्सनालिटीज में से किसको कहा जाता है नाइटिंगेल ऑफ कश्मीर। नीचे दिए गए पर्सनालिटीज में से बताना है कि को, किस पर्सनालिटीज को कहा जाता है नाइटिंगेल ऑफ कश्मीर। तो नाइटिंगेल ऑफ कश्मीर जो है दैट इज हबा खातून। हबा खातून को नाइटिंगेल ऑफ कश्मीर कहा जाता है। एक्स थोड़ा सा इसके बारे में कुछ इंफॉर्मेशन हासिल करते हैं। The nightingale of Kashmir Habba Khatoon is also known as, उसको ये भी कहा जाता है जून। ये इंपॉर्टेंट है, ये आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट बनता है क्योंकि पूछा, अक्सर ये पूछा जाता है, जो, जो S JKSSB exam में पूछा जाता है, कभी कभार ये सिविल सर्विस प्री एग्जामिनेशन में भी ये पूछा जाता है कि जो हबा खातून है उसको किस नाम से पुकारा जाता था, उसको जून यानी कि moon, that is the moon. अच्छा, किस वजह से? Because of her immense beauty, जो उसकी खूबसूरत, इंतहाई खूबसूरत जो उसकी थी, इंतहा खूबसूरती, तो उसकी वजह से उसको कहा जाता है जून। तो ये भी इंपॉर्टेंट, एक इंपॉर्टेंट बन जाता है, ये भी इंपॉर्टेंट है। Next question, Mamleshwar temple in Pahalgam is devoted to which Hindu god? ये पूछा जाता है कि डिवोटेड, बहुत सारी जो टेम्पल्स है, टेम्पल्स में कभी कभार ये भी पूछा जाता है कि अगर टेम्पल है तो ये किसको डिवोट किया गया है, तो ये किस, इसमें कौन सी डाइटी है, तो ये भी पूछा जाता है ये किसको डिवोटेड है, devoted to which Hindu god, किस हिंदू गॉड को ये डिवोट किया जाता है। तो यहां पे है, यहां पे राइट ऑप्शन जो हमारा है वो है शिवा। वन मिनट, हाँ शिवा जो है, शिवा हमारा राइट ऑप्शन यहां पे बन जाता है। वन मिनट सॉरी, Yes, Shiva जो है, Shiva is the right option. Mamleshwar temple is considered to be an ancient temple. ये प्रोबेबली माना जाता है कि ये सबसे पुराना टेम्पल है जो 400 एडी अन्ना डोमिनी में एस्टेब्लिश किया गया था। और ये कहाँ पे लोकेट है? ये पहलगाम में लोकेट है, ये पहलगाम में लोकेटेड है। और पहलगाम कहाँ पे है? अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट में फॉल करता है, ये अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट में लाई करता है। इसके रिगार्डिंग और एक इंफॉर्मेशन है, और ये कहाँ पे है? ये अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट में कहाँ पे स्टैंड करता है? ये लाई करता है near by Kolahoi glacier. Kolahoi glacier में रिसेंटली एक क्वेश्चन पूछा गया था पंचायत सेक्रेटरी में, ये क्वेश्चन पूछा गया था कोल्हाई ग्लेशियर कहाँ पे वाका है। बहुत सारे जम्मू कश्मीर एसएसबी के एस्पायरेंट जो है वो वहां पे दो ऑप्शन थे, एक तो अनंतनाग ऑप्शन था, एक गांदरबल भी ऑप्शन था। बहुत सारे एसएसबी एस्पायरेंट्स ने गांदरबल ऑप्शन टिक करके आए थे, लेकिन वो फाइनली गलत मार्क था, क्योंकि आपने देखा होगा कि एट्थ की जो एनसीईआरटी है, एनसीईआरटी में एक टॉपिक है ग्लोबल वार्मिंग। ग्लोबल वार्मिंग में ये क्लियरली मेंशन है कोल्हाई ग्लेशियर जो है that lies in the Pahalgam. तो इस वजह से आपको नेक्स्ट आप ये, ये इंपॉर्टेंट टर्म है यहाँ पे, इसको आप नोट कर दीजिए नेक्स्ट टाइम कभी आपका, so that you will not mark it as a wrong answer. तो आप इसको मार्क कीजिए, यहाँ पे नोट कीजिए, कोल्हाई ग्लेशियर जो है that lies in Anantnag district. Who among the next question, who among the following is considered as the oldest ruler of ancient times of Kashmir? सबसे पुराना रूलर जो है वो पूछा गया आपसे, आपसे पूछा गया कि जो पहला रूलर यानी कि पुराना रूलर, सबसे पुराना रूलर जो है as per, as पर राजतरंगिणी, राजतरंगिणी में ये मेंशन है जो सबसे पुराना रूलर है वो है Gonanda. Gonanda first, Gonanda first is your the right option. तो यहां पे गोनंडा फर्स्ट जो है, Gonanda first is the right option, Gonanda first is the right option. यहां पे आपका जो राइट ऑप्शन है वो है that your Gonanda first. Kalhana Pandit ने मेंशन किया है अपनी बुक राजतरंगिणी में। और ये भी आप यहां पे एक बात याद रखें, कभी कभार ये भी पूछा जाता है who is the author of Rajatarangini, तो इस चीज का भी आप ख्याल रखिए कि राजतरंगिणी का जो ऑथर है who that is Pandit Kalhana, या कल्हाना पंडित होता है, पंडित कल्हाना, ये एक ही बात है। तो कभी कभार कल्हाना पंडित भी होता है, कभी कभार कल्हाना भी होता है। कल्हाना पंडित ने इसको, इस बुक को लिखा है। राजतरंगिणी का ऑथर जो है that is Kalhana पंडित, ये बात आप प्लीज नोट कर दीजिए। इसके बाद और उन्होंने लिखा है गोनंडा फर्स्ट जो है वो किंग ऑफ कश्मीर है, फर्स्ट किंग ऑफ कश्मीर। और जो बाद में बाला राम ने जिसको बाद में किल किया, कत्ल किया था, जिसको बाल, बाला राम ने मारा था, कहां पे? Great battle of Mahabharata. Mahabharata में वो उन्होंने, उन्होंने भी टेक पार्ट प्ले किया था और जहां पे वो उसको मारा गया था। This is the important point. एक तो कल्हना, यहाँ पे ये मेंशन, यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट है कि राजतरंगिणी का ऑथर कौन है, और यहाँ पे जो कश्मीर का जो पुराना बादशाह, सबसे पुराना बादशाह वो, वो गोनंडा फर्स्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है who was the first rule Karkota dynasty. यहाँ पे करकोटा डायनास्टी जो है उसका पहला रूलर, आपको बताना है कि करकोटा डायनास्टी का पहला रूलर कौन थे। करकोटा डायनास्टी का पहला रूलर जो है दुर्ला बवा दहाना। दुर्ला बवा दहाना जो है वो कारकोटा डायनास्टी का पहला रूलर है। Durlabhava Vardhana was the founder of Karkota dynasty. वो कोरकोटा डायनास्टी जो कश्मीर की कोरकोटा डायनास्टी, करकोटा डायनास्टी जो रूल कर रही थी कश्मीर में, उनके, उनका जो फाउंडर है he was the Durlabhava Vardhana. The Karkota dynasty ruled over the Kashmir and also for the many other parts of the North India. तो को, यानी कि कोरकोटा डायनास्टी जो ने ओनली कश्मीर में ही रूल नहीं किया है, बल्कि कश्मीर से बाहर भी नॉर्दर्न पार्ट्स ऑफ इंडिया में भी कहीं पे उन्होंने रूल किया है। कब? डेटेड सेवन्थ और एट्थ सेंचुरी में। ने, चले next question, which one of the following northern, आपको बताना है कि इंडस वैली सिविलाइजेशन, ये रिसेंटली इसका, इसकी एक्सकेवेशन हो गई है, डिस्कवर हो गया रिसेंटली। आपको बताना है इंडस वैली सिविलाइजेशन जो सबसे पुरानी सिविलाइजेशन हिंदुस्तान की मानी जाती है, इंडिया की पुरानी सिविलाइजेशन मानी है जाती है, तो आपको बताना है कि इंडस वैली सिविलाइजेशन की सबसे नॉर्दर्न मोस्ट, नॉर्दर्न मोस्ट साइट कौन सी है। इंडस वैली सिविलाइजेशन की नॉर्दर्न मोस्ट साइट कौन सी है? इसका जो राइट ऑप्शन है that is B, Manda. Manda is the right option. हाँ, Manda is situated on the right bank of Chenab river. ये भी कभी कभार पूछा जाता है। This is also the important question for your examination point of view. Chenab river के बैंक पे ये सिचुएटेड है। यस, फुट हिल्स आप कहां पे? पीर पंजाल के फुट हिल्स में। हाँ, ये नॉर्थ वेस्ट, जम्मू के नॉर्थ वेस्ट में ये लाई करती है, जम्मू के नॉर्थ वेस्ट में ये लाई करती है। और कहां पे? ये पीर पंजाल रेंजेस में, नॉर्थ वेस्ट 28 किलोमीटर्स। कौन से आशे इसको क्या कहा जाता है? हड़प्पन सिविलाइजेशन की नॉर्दर्न मोस्ट लिमिट, इसको northern most limit of Harappan civilization, Harappan civilization या इंडस वैली सिविलाइजेशन का ये नॉर्दर्न मोस्ट लिमिट इसको माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Which among the following is an oldest town? Old town जो कहां पे है? बारामूला डिस्ट्रिक्ट का सबसे ओल्ड टाउन कौन सा है? यहां पे बताना है ओल्ड टाउन कौन सा है बारामूला डिस्ट्रिक्ट का, वो है परिहासपुरा। परिहासपुरा जो है वो ओल्ड टाउन माना जाता है जम्मू कश्मीर का, सॉरी कश्मीर का वो ओल्ड टाउन, यानी कि जो कश्मीर का जो बारामूला टाउन है, जो बारामूला टाउन जो डिस्ट्रिक्ट है उसका वो माना जाता है ओल्डेस्ट टाउन। और यहाँ पे जो ये एट्थ सेंचुरी में इसको फाउंड किया गया है, इसको फाउंड किया गया एट्थ सेंचुरी में किसने? ललितादित्य मुक्तापदिया, जो, अ, कारकोटा डायनास्टी के जो रूलर थे, थर्ड रूलर ललितादित्य मुक्तापदिया, उन्होंने इसको फाउंड किया है। Next question, Hari Parbat fort was build by, Hari Parbat fort, Hari Parbat fort जो है उसको किसने बिल्ड किया है, किसने बनाया है? तो यहाँ पे ऑप्शंस है, तो राइट ऑप्शन जो आपका बनने वाला है that is Ata Mohammad Khan. Ata Mohammad Khan is the right option. Ata Mohammad Khan जो है, historical records suggest that, historical record जो ये कहते हैं कि governor of Kashmir in the one minute eighteen, eighteen hundred four में, 1804 में ये गवर्नर थे। और इसके, अ, किसने इसको सिलेक्ट किया था एज गवर्नर? शाह शाहजहा, शाह शुजा ने इसको, सॉरी शाह शुजा ने इसको इलेक्ट किया था as a governor of Kabul. तो डियर व्यूअर्स, ये थे कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज जो आपके लिए इंपॉर्टेंट बनने वाले so far as your upcoming examinations are concern, आपके अपकमिंग एग्जामिनेशन के लिए ये इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।